हाय गाइस आज हम कुछ सीखते हैं कुछ ऐसा जो पूरे इंडिया का वीक है। आई मीन इंग्लिश इंग्लिश अभी तभी अच्छी होगी जब आपकी वोकैब अच्छी होगी। तो वोकैब अच्छी करने की मैं यहाँ पे कुछ ट्रिक बताता हूँ। यहाँ पे मैं आपको तीन मेथड से ट्रिक बताऊँगा। Root method association method theme method ठीक है? तो पहला मेथड है रूट अगर आपको किसी चीज़ की जड़ ही मालूम चल जाएगी तो आप उसकी मीनिंग आसानी से गेस कर सकते हैं। जैसे पहला एक रूट वर्ड है ई सी और ए सी आर इसका मतलब होता है शार्प ठीक है? तो पहला वर्ड है एक्यूमेन एक्यूमेन होता है क्विकनेस इन प्रिपरेशन ये क्विकनेस से रिलेटेड है एक्यूमेन ठीक है? दूसरा वर्ड है एक्यूट एक्यूट का सीधा मतलब है शार्प ठीक है? तो एक्यूट एंगल आपने सुना होगा। तीसरा वर्ड है एक्रॉस एक्रॉस है शार्प पॉइंटेड टाइप मतलब we can say that needle is sharp pointed needle is across ठीक है? चौथा वर्ड है एक्रोमनी एक्रोमनी मतलब होता है कि शार्पनेस इन नेचर मतलब कुछ लोग एक्रोमनी इन नेचर होते हैं। और पांचवा वर्ड है एग्जर्बिट एग्जर्बिट मतलब होता है शार्प वॉयलेंस हम ये बोल सकते हैं जाटों ने रिजर्वेशन के लिए एग्जर्बिट वॉयलेंस की। अब हम दूसरा वर्ड देखेंगे। एक वर्ड रूट वर्ड एक और है ए एम और ए एम आई ये लैटिन वर्ड है, इसका मीन्स है लव जहाँ भी ए एम और ए एम आई आएगा मतलब वो लव से रिलेटेड होगा। एमेच्योर पहला वर्ड है एमेच्योर अंडर एटीन मतलब जो किसी के भी प्यार में आ जाए, उसे एमेच्योर बोलते हैं। एमोरस एमोरस मतलब प्ले बॉय प्ले बॉय जो सबको प्यार में फंसा है। Amity amity relate to friendship friendship भी लव से रिलेटेड है। एमिकेबल एमिकेबल मतलब गुड मैनर गुड मैनर होगा मतलब लव से ही बात करेंगे। एमुलरेट मतलब improve love love satisfaction love spreader ठीक है? और ये एनामोड एनामोड मतलब fall in love crushed I have enamoured with Katrina Kaif मैं ये बोल सकता हूँ एनामोड तो मतलब इसका मतलब सब ये समझते हैं ई एम और ए एम आई जहाँ आ गया वो लव से रिलेटेड होगा वो वर्ड फिर एक और एक और रूट वर्ड है पैथी पैथी मतलब होता है फीलिंग पहला वर्ड है सिंपैथी सिंपैथी मतलब रिस्पेक्ट फीलिंग शेयर फीलिंग ये तो आपने सुना ही होगा। एम्पैथी एम्पैथी वहाँ यूज़ करते हैं, यहाँ लव वाली फीलिंग हो, जो लवर के बीच में हो। तीसरा वर्ड है एपैथी एपैथी मतलब लैक ऑफ़ इमोशन जैसे किसी स्ट्रेंजर से मेरी एपैथी ही है। और चौथा वर्ड है एंटीपैथी एंटीपैथी मतलब डिसलाइक मतलब आपके एनिमी से आपकी एंटीपैथी वाली फीलिंग होगी। Antipathy I have antipathy with my enemy इसका चौथा रूट वर्ड है O U S O U S एक सफिक्स की यूज़ सफिक्स यूज़ करते हैं, उसका मतलब होता है फुल प्रॉस्परस प्रॉस्परस मतलब होता है फुल इसमें ओ यू एस है लास्ट में, और विवेशियस विवेशियस में तो ए सी भी आया ओ यू एस भी आया। ए सी मतलब शार्पनेस ओ यू एस मतलब फुलनेस तो इसका मीन होगा अलर्टफुल और एक्यूट इसी तरह और भी वर्ड हैं, बस फिड है एंटी है ए है, इसी तरह बहुत से वर्ड हैं, वो चीज़ हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। और साथ ही हम हम एसोसिएशन और थीम्स मेथड की भी बात करेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो इसे सब्सक्राइब करिए। Thank you.